हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अलजेब्रा की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, वो भी शॉर्टकट ट्रिक की मदद से। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो हम देखते हैं फर्स्ट केस, अगर हमें इस तरीके से दिया हुआ है कि x की पावर n है प्लस वन अपॉन में x की पावर n equal to हमें a दिया हुआ है और हमें x की power two n plus one by x की पावर टू एन मतलब डबल पावर निकालनी है। ठीक है, x की पावर n थी हमारे पास, यहाँ पर यहाँ पर n थी, ठीक है, हमें टू एन निकालनी है। ठीक है, तो उस केस में हमारे पास जो ये x की power two n plus one upon में x की पावर टू एन है, ये फाइंड करने के लिए हमारे पास जो शॉर्टकट ट्रिक होगी वो क्या होगी, उस केस में हमें यहाँ पर जो a दे रखा है, आपको यहाँ पर a दिख रहा होगा, हमें क्या करना है, इस a का स्क्वायर कर देना है और फिर माइनस कर देना है टू से। ठीक है, तो अगर हम ये अप्लाई कर देंगे तो हमारे पास x की power two n plus one upon में x की पावर टू एन फाइंड हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन देखते हैं। अब जैसे कि क्वेश्चन में हमें यह दे रखा है x की पावर वन प्लस वन अपॉन में x की पावर वन इक्वल टू एट और हमें फाइंड करना है x की पावर टू, यहाँ पर वन था और यहाँ पर क्या हो गया है, टू हो गया है, डबल हो गया है। ठीक है, तो इस केस में हमारे पास a तो हमारे पास एट है, तो हम क्या करेंगे, पहले एट का स्क्वायर कर देंगे, फिर उसमें से माइनस कर देंगे टू। ठीक है, तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, माइनस टू कर दिया तो कितना आ गया, सिक्सटी टू हो गया। ठीक है, तो इसका डायरेक्टली आंसर हमारे पास क्या आ गया है, सिक्सटी टू। ठीक है, अब ऐसे ही कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें हमारे पास बोला हुआ है x की पावर स्क्वायर मतलब x की पावर टू प्लस वन अपॉन में x की पावर टू जो है वो थ्री दिया है, हमें x की power eight plus one one upon में x की पावर एट निकालना है। तो अगर मैं इसका एक बार वो फॉर्मूला अप्लाई करूँ, कौन सा वाला फॉर्मूला जो भी हमने किया है, ए स्क्वायर माइनस टू वाला, अगर मैं एक बार अप्लाई करूँगा तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो x की पावर फोर प्लस वन अपॉन में x की पावर फोर आएगा। मतलब कि एक बार अप्लाई करूँगा तो हमारे पास ये आएगा x की पावर फोर प्लस वन अपॉन में x की पावर फोर। ठीक है, तो हमारे पास अगर मैं अप्लाई करता हूँ तो यहाँ थ्री का स्क्वायर हो जाएगा माइनस टू, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर हमारा नाइन होता है और माइनस टू ये हो गया सेवन। ठीक है, अब हमारे पास यहाँ x की पावर फोर प्लस वन अपॉन में x की पावर फोर, इसकी वैल्यू हमारे पास है। ठीक है, हमें निकालना है x की power eight plus one upon में x की पावर एट, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसका डबल करना है, हमें इस फॉर्म का डबल ही करना है ना, x की पावर फोर है, तो इसमें एक बार और सेम फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। ये वाला फॉर्मूला हम यहाँ पर क्या करेंगे, टू टाइम अप्लाई करेंगे। तो अगर यहाँ पर आप ए ये ले लेंगे तो ये हो जाएगा सेवन का स्क्वायर माइनस टू, तो forty nine minus two equal to forty seven जो है हमारा इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी सेवन हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट केस है हमारे पास, सेकंड केस है, अगर x की power two n plus one upon में x की power two n equal to a दे रखा है और हमें x की power n plus one upon में x की पावर n निकालना है। यहाँ पर जो x की पावर है वो टू एन की फॉर्म में होगी, ठीक है, और जो हमें फाइंड करना है वो सिंगल n की पावर फॉर्म में करना है। अगर यहाँ पर टू होता तो यहाँ पर क्या आएगा, x आएगा। तो इस केस में जो हमारे पास है फॉर्मूला बन जाएगा, वो क्या बनेगा, डायरेक्टली इसकी वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो हम क्या करेंगे, इस वाली टर्म में जो हमारे पास a दे रखा है इसमें हम टू ऐड कर देंगे और अंडर रूट कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, a plus two और अंडर रूट, इससे हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब जैसे हमारे पास यहाँ क्वेश्चन दे रखा है x की power two plus one upon में x की पावर टू, हमें यहाँ दे रखा है सिक्सटी टू, ए हमारा सिक्सटी टू हो गया। तो अभी हमने क्या करा, इसमें जो है हमें टू ऐड कर देना है और बाद में स्क्वायर रूट कर देना है। तो अगर सिक्सटी टू प्लस टू करूँ तो ये हमारा आ गया सिक्सटी फोर, और इसका अगर स्क्वायर रूट कर दें तो ये एट होता है। तो ये जो वैल्यू आएगी वो किसकी वैल्यू आएगी, x प्लस वन अपॉन में x की, ठीक है। ये डायरेक्टली आप इस तरीके से इनका आंसर निकाल सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब सेम हमारे पास यहाँ है, यहाँ पर x की power four plus one upon में x की पावर फोर है, ठीक है, और हमें जो वैल्यू निकालनी है x का power two plus one upon में x की पावर टू, यहाँ x की पावर फोर है, यहाँ x की पावर टू है, तो हाफ ही हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, टू माइनस टू प्लस कर देंगे और बाद में स्क्वायर रूट कर देंगे। तो इसमें हम क्या करेंगे, प्लस टू कर देते हैं, तो हमारे पास फोर्टी नाइन आ गया और उसके बाद उसका स्क्वायर रूट कर देना है, ठीक है। तो हमारे पास कितना आ गया, सेवन आ गया, तो सेवन आ गई इसकी value. X square plus one upon में एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई है, सेवन हो गई है। अब इसी तरीके से यहाँ देखते हैं, अब यहाँ पर हमारे पास है x की power four plus one upon में x की power four equal to forty seven दे रखा है, लेकिन हमें जो वैल्यू फाइंड करनी है यहाँ x की पावर टू नहीं है। अगर टू होती, यहाँ x की पावर टू होती और यहाँ पर भी x की पावर टू होती, तो हम सिर्फ एक बार ये फॉर्मूला अप्लाई करते जैसे हमने अभी सेकंड वाले क्वेश्चन में किया है, ठीक है। इससे हमारी वैल्यू क्या आती है, x का स्क्वायर प्लस वन अपॉन में x का स्क्वायर। लेकिन अगर मुझे x plus one upon x निकालना है तो उस केस में मुझे यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला जो है दो बार अप्लाई करना पड़ेगा, मतलब कि under root a plus two वाला जो ये फॉर्मूला है मुझे यहाँ पर दो बार अप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर मैं फर्स्ट टाइम अप्लाई करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, under root forty seven plus two equal to under root forty nine, तो ये कितना आ गया, सेवन आ गया। अब इसमें अगर मैं दोबारा ये फॉर्मूला अप्लाई करूँ, under root seven plus two equal to under root nine equal to कितना हो जाएगा, थ्री।
ठीक है। तो अगर मैं फर्स्ट टाइम अप्लाई करूँगा तो ये जो वैल्यू आएगी सेवन, ये किसकी आएगी, x square plus one upon x square की वैल्यू आएगी। और दोबारा इसमें अगर मैं सेम फॉर्मूला अप्लाई करूँगा तो ये जो वैल्यू आएगी थ्री जो आएगी वो आएगी एक्स प्लस वन अपॉन में एक्स की वैल्यू आएगी, ठीक है, एक्स प्लस वन अपॉन में एक्स की वैल्यू आएगी। तो ये हमारा था सेकंड केस। अब देखते हैं अगर हमें क्वेश्चन और इस तरीके से भी दिया हो सकता है, जैसे कि यहाँ पर बोला है हमारे पास x की power eight plus one upon में x की पावर एट, ये हमें दिया हुआ है, ठीक है, वन नाइन्टी फोर, और हमें वैल्यू फाइंड करनी है x square plus one upon में एक्स स्क्वायर की। तो सेम फॉर्मूला अगर मैं एक बार अप्लाई करूँ, सेम फॉर्मूला जो है मैं एक बार अप्लाई करूँ, इसमें प्लस टू कर दूँ तो हमारे पास कितना आ जाएगा, अंडर रूट वन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा, और one ninety six square root होता है फोर्टीन का। तो इससे ये जो वैल्यू आएगी ये आएगी x की पावर फोर प्लस वन अपॉन में x की पावर फोर की वैल्यू आ गई। लेकिन हमें क्या फाइंड करना है, x square plus one upon में एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है। तो ये वाला फॉर्मूला जो है दोबारा अप्लाई कर दूंगा, तो यहाँ पर हमारे इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, फोर्टीन आ रही है, तो इसमें प्लस टू कर दिया तो कितना आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा सिक्सटीन, और इसका स्क्वायर रूट कर देंगे तो आ गया फोर, ठीक है। तो जो हमारा x square plus one upon x square है वो आ जाएगा फोर, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट केस, थर्ड केस है। थर्ड केस में हमें बोला हुआ है कि अगर हमारे पास x की पावर n है और बीच में माइनस का साइन है, फिर वन अपॉन में x की पावर n है वो a दिया हुआ है, तो हमें x की power two n plus one upon में x की पावर टू एन अगर फाइंड करना है तो इस केस में हमें क्या करना है, सबसे पहले a का स्क्वायर कर देना है और उसमें प्लस टू कर देना है। क्या करना है, a का स्क्वायर करके प्लस का टू कर देना है, ठीक है। तो इससे जो ये वैल्यू आएगी हमारी वो x की power two n plus one upon में x की पावर टू एन की वैल्यू आ जाएगी। तो अब क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन हमारे पास है, यहाँ पर है x की, x की पावर वन है, कुछ नहीं है तो वन होता है, माइनस वन अपॉन में x equal to three दे रखा है। हमें वैल्यू फाइंड करनी है x square plus one upon में एक्स स्क्वायर की। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले a का स्क्वायर करेंगे, मतलब थ्री का स्क्वायर, फिर उसमें प्लस कर देंगे टू, तो ये कितना हो जाएगा, nine plus two equal to eleven. तो ये हमारा इसकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि यहाँ पर x की power four minus one upon में x की पावर फोर हमें सेवन दे रखा है और हमें x की power eight plus one upon में x की पावर एट निकालना है। तो ये वहाँ यहाँ पर फोर है और यहाँ पर क्या है, एट है, ठीक है, इसका डबल ही है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सीधे एक बार ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। फॉर्मूला क्या था, ए स्क्वायर प्लस टू, ठीक है। तो ए तो यहाँ पर सेवन हो गया, तो सेवन स्क्वायर प्लस टू, तो ये कितना हो जाएगा, forty nine plus two equal to fifty one. तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारी x की power eight plus one upon में x की पावर एट का, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास है, अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है x minus one upon x equal to three दे रखा है, लेकिन हमें जो वैल्यू फाइंड करनी है वो यहाँ पर कुछ पावर नहीं तो वन होती है, तो इसका डबल अगर मैं निकालूँ तो एक्स स्क्वायर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर क्या है एक्स की पावर फोर है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं x square plus one upon में एक्स स्क्वायर निकाल लेता हूँ, ठीक है। उसके लिए मैं यहाँ पर सेम यही फॉर्मूला अप्लाई कर दूंगा, तो थ्री का स्क्वायर प्लस टू हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, ये आ जाएगा नाइन प्लस टू कितना हो गया, इलेवन हो गया। तो ये जो वैल्यू है हमारे पास x square plus one upon में एक्स स्क्वायर की आ गई है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर x square plus one upon में एक्स स्क्वायर की वैल्यू इलेवन दे रखी है और हमें इसका डबल एक्स की power four plus one upon में एक्स की पावर फोर निकालना है। तो अभी हमने इससे पहले वाली ट्रिक में करा है कि अगर हमें ये केस दिया हो तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे इसका स्क्वायर करके माइनस कर देंगे टू से। तो हम क्या करेंगे, इलेवन का स्क्वायर करके माइनस का टू कर देंगे, तो one twenty one minus two equal to कितना हो जाएगा, वन वन नाइन। तो ये जो वैल्यू आएगी हमारी इसकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अब फोर्थ केस है हमारे पास। फोर्थ केस में बोला है कि हमारे पास अगर क्वेश्चन इस तरीके से दिया हो, x की पावर टू एन, एक्स की power two n plus one upon में x की power two n equal to a, ये हमें दिया हुआ है, ठीक है, यह तो हमें दिया हुआ है और हमें फाइंड करनी है x की power n minus one upon में एक्स की पावर एन। तो इस केस में हम क्या करेंगे, इस केस में हम ए में से टू माइनस करके उसका स्क्वायर रूट निकाल देंगे, मतलब कि ए माइनस टू करके उसका स्क्वायर रूट निकाल देंगे। तो हमारे पास ये जो वैल्यू आएगी वो इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। एक क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन में हमारे पास है x square plus one upon x square equal to eighteen, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। यहाँ पर एक्स की पावर टू है और यहाँ पर एक्स की पावर क्या है, वन है, ठीक है, इसका हाफ ही हो रहा है, तो इसमें सिर्फ एक बार ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो एटीन माइनस टू करके उसका स्क्वायर रूट कर देंगे, तो ये under root sixteen equal to four आ गया। तो ये जो वैल्यू आ जाएगी हमारी इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में हमारे पास क्या है, यहाँ पर x square plus one upon x square equal to twenty है और हमें x की power one minus one upon में एक्स की पावर वन ये फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें से टू माइनस कर देंगे और उसका स्क्वायर रूट कर देंगे, तो ट्वेंटी माइनस टू और ये आ गया हमारा स्क्वायर रूट, तो अंडर रूट एटीन, तो अंडर रूट एटीन जो है वो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अंडर रूट एटीन क्या है, इसका आंसर हो जाएगा।
अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट केस है हमारे पास फिफ्थ केस। अब इस केस में हमारे पास क्या है, x की पावर फोर प्लस वन अपॉन में x की power four equal to nineteen, one hundred and nineteen दे रखा है और हमें x माइनस वन निकालना है। तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे सबसे पहले x square plus one upon में एक्स स्क्वायर निकाल लेंगे। इस केस के लिए आपको करना क्या है, इस केस के लिए आपको करना क्या है, इसमें टू ऐड करके, इसमें टू ऐड करके इसका स्क्वायर रूट कर देंगे। तो one hundred nineteen plus two करूँगा और उसका स्क्वायर रूट निकाल दूंगा, तो ये हमारा अंडर रूट वन ट्वेंटी वन हो गया और ये कितना आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा। ठीक है, अब हमारे पास ये वैल्यू आ गई है। ठीक है, x square plus one upon x square आ गया है इलेवन। हमें निकालना है x minus one upon x निकालना है। तो अब इसमें क्या करेंगे, अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें टू माइनस करके स्क्वायर रूट कर देंगे। ठीक है, तो ये हमारा क्या था, x square plus one upon में एक्स स्क्वायर है। ठीक है, अब हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ पर लिख देंगे under root, under root eleven minus two equal to under root nine. तो ये आ गया हमारा इसकी वैल्यू थ्री। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन भी आपको बिल्कुल सेम वैसे ही करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, x square plus one upon में एक्स स्क्वायर निकालेंगे। उसके लिए आपको करना क्या है, इसमें टू ऐड करके स्क्वायर रूट निकाल देंगे। तो three hundred twenty two plus two करा तो अंडर रूट थ्री ट्वेंटी फोर हो गया, और एक इसका स्क्वायर रूट होता है एटीन का होता है। ठीक है, अब ये आ गया हमारे पास x square plus one upon x square. तो इसमें अगर हम x minus one upon x निकालना चाहते हैं तो इसमें क्या करेंगे, माइनस टू करके एटीन में से माइनस टू कर दिया और इसका स्क्वायर रूट निकाल दिया, तो अंडर रूट सिक्सटीन हो गया और ये वैल्यू कितनी हो गई, फोर हो गई। ठीक है, तो फोर जो वैल्यू आएगी वो आएगी x minus one upon x की। ठीक है, तो ये थे अलजेब्रा के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो भी शॉर्टकट ट्रिक की मदद से। उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.